जय हिंद भाई सभी को, कैसे हो और आप सभी। तो भाई आज की इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताने वाला हूं। जैसा कि आपने थंबनेल पर भी देख लिया होगा कि एक अग्निवीर भाई थे, उनसे मैं मिला था, तो उनसे कुछ इंपॉर्टेंट बातचीत मेरी हुई थी। तो उस टाइम जो है मेरे पास ना फ़ोन था और ना मैं उनके साथ कोई फ़ोटो ले पाया, क्योंकि मेरे पास फ़ोन नहीं था तो मैं उनके साथ कोई फ़ोटो भी नहीं ले पाया, ठीक है भाई। और उसके लिए जब मैंने वो उसका सिलेक्शन हुआ था अग्निवीर में, उस टाइम मैंने उसके ऊपर एक वीडियो बनाया था, चैनल पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। वरना डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लेना, वहां पर मैं उस वीडियो की लिंक आपको दे दूंगा। कुछ फोटो भी मैं आपकी इस स्क्रीन पर लगा रहा हूं जो आप देख पा रहे हैं। ये पहला फोटो जो है ये इसका उस टाइम का है जब इसने अग्निपथ की जो मतलब अग्निपथ स्कीम के तहत जो भर्ती हुई थी तो उसको इसने क्लियर किया था। और ये दूसरा वाला फोटो उस टाइम का है जब ये ट्रेनिंग पर गया था अपनी, और ट्रेनिंग से पहले जब मतलब फ़ोटो वोटो खींचे थे उस टाइम का ये फ़ोटो है, ठीक है भाई। तो इससे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट बातें की थी। उसमें सबसे पहली चीज़ ये थी कि मैं इनकी भाई जो अग्निवीर हैं वो permanent honge या नहीं। तो इसका कहना यही था कि अभी तो सरकार यही बोल रही है कि पच्चीस परसेंट को परमानेंट करेंगे, लेकिन ये धीरे धीरे जो है सारे के सारे permanent honge, इनका कहना यही था। और देखो भाई इस चीज़ के बारे में ना उस बंदे से ज़्यादा कोई नहीं जान पाएगा जो मतलब वहाँ पर भर्ती है। तो उसका कहना यही था कि आप तैयारी करते रहो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सभी permanent honge, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं भाई, जो अग्निपथ की पहली भर्ती हुई थी ना अग्निवीर वाली, तो उसी में इस भाई का सिलेक्शन हो गया था। और भाई मैंने इससे पूछा था कि मतलब जो अग्निवीर हैं और परमानेंट जवान हैं उनके अंदर कोई भेदभाव आप में किया जाता है सेना के अंदर, तो इनका कहना था कि हाँ कुछ करते हैं थोड़ा बहुत, कि जो वहाँ के फौजी हैं वो हमको अग्निवीर कहकर ही बुलाते हैं, ना कि फौजी कहकर बुलाते हैं। तो थोड़ा भेदभाव वहाँ पर था। बाकी जो इंडियन आर्मी के जो मतलब परमानेंट जवान हैं, जो ड्रेस वो यूज करते हैं, जो लोगो, सारी चीज़ें जो भी कुछ है ड्रेस से संबंधित सारी चीज़ें अग्निवीरों को वही सेम टू सेम दी जाती हैं, ना कोई अग्निवीरों के लिए कोई अलग सिस्टम है। सारी चीज़ें अग्निवीर भी वही ड्रेस यूज करते हैं, वही लोगो यूज करते हैं इंडियन आर्मी वाला, और परमानेंट जवान भी वही लोगो यूज करते हैं। ये भाई जो है दीपावली निकल चुकी थी उसके बाद आया था, तो मैंने इससे पूछा कि आपको जो है दीपावली का जो बोनस है सेना के जवानों को मिलता है वो आपको मिला या फिर नहीं। तो इसका कहना यही था कि भाई नहीं मिला था दीपावली का बोनस तो। और ये भाई सेना की ओर से बहुत ज़्यादा गलत किया गया है अग्निवीरों के साथ। जो दिवाली का बोनस है परमानेंट जवानों को दिया गया, लेकिन अग्निवीरों को नहीं दिया गया, क्योंकि भाई देश की सेवा तो अग्निवीर भी कर रहे हैं और परमानेंट जवान भी कर रहे हैं। और जो दुश्मन की गोली है वो ये भी पूछ कर नहीं लगेगी कि भाई आप अग्निवीर हो या फिर परमानेंट जवान हो। तो उनको जो है वो दीपावली का बोनस दिया जाना चाहिए था। और भविष्य में हो सकता है ऐसा नहीं हो और होना भी नहीं चाहिए भाई। जो परमानेंट जवान है और अग्निवीर है सभी को जो है दीपावली के बोनस दिए जाने चाहिए। जो भी बोनस है, चाहे वो परमानेंट जवान हो चाहे कोई भी हो, जितने भी बोनस दिए जाते हैं वो सारे के सारे बोनस जो है अग्निवीरों को भी दिए जाने चाहिए। और भाई इस भाई की जो ट्रेनिंग है वो भी कंप्लीट हो गई। मैंने पूछा कि जो आपकी ट्रेनिंग है वो छः महीने की हुई थी, तो इसका कहना यही था कि हाँ भाई छः महीने की ट्रेनिंग हुई थी, उससे जो फालतू ट्रेनिंग नहीं दी गई, लेकिन जो सेना के लिए जो चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें इनको लगभग सिखाई गई थी। और अभी ये अपनी ट्रेनिंग पूरी करने के बाद अपनी यूनिट में भी पहुंच चुके हैं।
यूनिट का नाम और इनका नाम वगैरह मैं आपको नहीं बता सकता भाई, सिक्योरिटी रीजन की वजह से। आप इंडियन आर्मी की तैयारी करते हो, आप खुद ये सारी चीज़ें जानते हो, क्योंकि मैं देखो भाई उसके बारे में आपको बताऊंगा भी नहीं। बाकी वो उनकी पर्सनल लाइफ है, वो कोई प्लेटफॉर्म यूज करते हैं या नहीं करते वो आपको बताते हैं सारी चीज़ें। बहुत सारे फौजी भाई वो यूज करते भी हैं तो बहुत सारे नहीं भी करते हैं, ठीक है, वो उनकी पर्सनल लाइफ है। तो ये सारी चीज़ें थी जो मैंने आपको बताई और उम्मीद करता हूँ यार सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ भी आई होंगी। बाकी आपका कोई कंफ्यूजन है, कोई प्रश्न है, आप कमेंट कर देना, मैं उससे पूछकर और भी कई अग्निवीर साथी हैं उनसे पूछकर सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।